हेलो दोस्तों दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं निर्देशांक ज्यामिति के कुछ besic niyam, ठीक है, जो कि आपके क्लास नाइन्थ में भी है, टेंथ में भी है और आगे की क्लास में भी आपको ये सारा चीज़ मिलने वाला है, ठीक। तो इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं, जानने वाले हैं कि मूल बिंदु क्या है, एक्स अक्ष, वाई अक्ष, धनात्मक अक्ष, ऋणात्मक अक्ष, उसके बाद से भुज, कोटि, चतुर्थांश, क्षैतिज रेखा, ऊर्ध्वाधर रेखा, ये सारा चीज़ हम लोग इस एक वीडियो में कवर करने वाले हैं, ठीक। और सब कुछ एकदम से इंपॉर्टेंट है, इसमें से अगर कोई भी एक चीज़ अगर आपको मिस होगा, ठीक है, आपको नहीं पता होगा तो फिर आपको कन्फ्यूजन हो जाएगा, ठीक। ध्यान से समझिएगा, आइए इसको समझ। तो यहाँ पर देखिए, ठीक है, तो ये हमने एक फिगर तैयार कर ली, ठीक। अब इसमें देखिए ये जो बीच का बिंदु होता है, ठीक है, ये वाला बिंदु, इसी को हम कहते हैं मूल बिंदु, ठीक। तो इस तरीके का अगर कोई भी आपको अगर सामने फिगर हो और मूल बिंदु इसमें पूछा जाए तो ये वाला होता है, जो कि आपका एक नंबर ये कंप्लीट है, ठीक है। दूसरा नंबर में क्या कहता है, एक्स अक्ष, ठीक है, एक्स अक्ष। तो देखिए ये वाला जो एक्स वाला लाइन है, ठीक है, ये वाला, इसको हम कहते हैं एक्स अक्ष, और दूसरा वाई अक्ष, इसको हम कहते हैं वाई अक्ष, ठीक। तो ये दोनों भी आपको कंप्लीट हो गया, ये चीज़ क्लियर हुआ। अब इसके बाद से धनात्मक अक्ष और ऋणात्मक अक्ष, ये वाला चीज़ इंपॉर्टेंट है, ठीक। तो इसमें देखिए कि कभी भी जैसे y का मान कभी-कभी y बराबर में कभी-कभी आपको मिल जाएगा माइनस का एक, या फिर एक दो तीन चार कुछ भी मिल जाएगा, माइनस मिल जाएगा, कभी-कभी y का मान आपका प्लस में मिल जाएगा, ठीक है। तो y का मान माइनस में कब रखा जाएगा और कहाँ रखा जाएगा, और y का मान प्लस में कब और कहाँ रखा जाएगा, ठीक। तो ये चीज़ समझिए। देखिए y का जो मान है, ठीक, यहाँ से देखिए ये y वाला अक्ष है, ठीक। तो y अक्ष में यहाँ से लेकर के, ठीक है, इस मूल बिंदु से ऊपर की तरफ ये सभी सभी क्या होता है, प्लस होता है, ठीक है। इधर आपका सभी सभी प्लस होता है, और इसी वाले लाइन में इस मूल बिंदु से नीचे की तरफ ये आपका माइनस होता है। मतलब कि इसको पहचानने का एक छोटा सा हिंट है कि जिधर आपका डैश है, ठीक, वो आपका क्या है, माइनस वाला है, और जिधर आपका डैश नहीं है वो आपका प्लस वाला है, ठीक। इसी तरीके से एक्स अक्ष पर भी जब एक्स का मान आपका अगर माइनस में दिया हो या फिर आपका प्लस में दिया हो, तब इस पर भी सेम यही वाला रूल लगेगा कि मूल बिंदु से इधर का जिस पर डैश नहीं लगा है वो आपका प्लस वाला है, और जिस पर आपका डैश लगा है वो आपका माइनस वाला है, ठीक। इसी में आपको क्या करना होगा कि इस पर बिंदी बना देना होता है, ठीक है, इस तरीके से, इस तरीके से, और इसी में आपको दर्शा देना होता है। जैसे मान लीजिए कि एक्स अक्ष पर हमें दो दर्शाना है तो बिंदी गिन लेंगे तो एक दो, तो यहाँ पर आपका माइनस का ये दो आपका यहाँ पर हो जाएगा, इस तरीके से होता है, ठीक। तो ये दोनों भी चीज़ आपको क्लियर हो गया। तो धनात्मक अक्ष और ऋणात्मक अक्ष ये भी हमने क्लियर करा दिया। अब इसके बाद से आ जाता है भुज और कोटि। सबसे बड़ा कंफ्यूजन होता है स्टूडेंट्स को कि भुज और कोटि में आप लोगों को कंफ्यूजन हो जाता है कि भाई कौन सा होगा भुज और कौन सा होगा कोटि, ठीक है। तो देखिए भुज जो होता है, भुज ये वाला होता है, ठीक। एक्स अक्ष आपका ये क्या है, ये आपका भुज होता है, और वाई अक्ष जो होता है, जो खड़ा लाइन है, ठीक है, यही आपका क्या होता है, कोटि होता है, ठीक। तो ये वाला आपका कोटि है, क्लियर हुआ, और ये वाला आपका भुज है, ठीक है। तो इसमें आपको कंफ्यूजन नहीं होना है कि x वाला आपका, x आपका भुज है और y आपका कोटि है, बस इतना आपको याद रखना है, ठीक। ऐसा प्रश्न आपके एग्जाम में भी आ जाए, पूछ देगा, पूछ देता है, ठीक है, कि कौन सा अक्ष भुज होता है और कौन सा या फिर कौन सा अक्ष कोटि होता है, ठीक। तो इसमें आपको कंफ्यूजन नहीं होना है, एक्स अक्ष आपका भुज होता है, वाई अक्ष आपका कोटि होता है, ठीक। अब आ जाता है चतुर्थांश क्या होता है, ठीक है। तो इसी में देखिए इन्हीं दोनों रेखाओं को जब हम यहाँ पर ये काट देते हैं, ठीक है, तो इसमें कितने चतुर्थांश बनते हैं, ठीक है, कितने इसमें खाने बन जाते हैं। तो ये आपका एक, ये आपका दो, ये आपका तीन, ये आपका चार, तो यही आपका चतुर्थांश हो गया, ठीक। तो ये सारा चीज़ है। उसके बाद से और हाँ एक चीज़ और कि ये जो दोनों रेखाएं हैं ये नब्बे डिग्री पर काटती हैं, ठीक है, चारों तरफ ये नब्बे डिग्री का ही कोण बने लगा, ठीक। ऐसा नहीं कि ऐसे ऐसे कर दे तो ये चतुर्थांश हो जाए, नहीं, ये गलत हो जाएगा, ठीक है, ये गलत हो जाएगा। ये नब्बे डिग्री का हमेशा कोण बनाता है, ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। और क्षैतिज रेखा ऊर्ध्वाधर रेखा, तो ये आपको हमेशा ध्यान में रखना है, ठीक है, क्योंकि इसके बेस पर आपको बहुत सारा क्वेश्चन मिलता है। हाइट एंड डिस्टेंस, ऊंचाई और दूरी वाले में क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर ज़्यादा यूज होता है, ठीक है। तो इसमें आपको पूछेगा कि क्षैतिज रेखा, ठीक, तो क्षैतिज रेखा ये वाला, ठीक है, ये जो बेड़ा लाइन है, ठीक, ये आपका क्षैतिज रेखा है। ऊर्ध्वाधर मतलब ये खड़ा लाइन, ठीक, तो ये भी आपका कंप्लीट हो गया, ये भी कंप्लीट, ये भी कंप्लीट, ठीक, सारा चीज़ हमने कंप्लीट करा दिया। तो यही यही था कुछ छोटे छोटे एकदम से besic niyam nirdeshank jyamiti के, ठीक। तो बस इतना याद रखिएगा और बाकी का अब हम लोग आगे वीडियो में एक्सरसाइज को हल करने वाले हैं, ठीक है। तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।